इमेजिन कीजिए एक ऐसी फैक्ट्री जिस फैक्ट्री में हेल्दी इंसान एंटर तो कर रहे हैं, लेकिन तीन चार घंटे बाद जब बाहर निकलते हैं, वो बन जाते हैं किडनी फेलियर पेशेंट। मतलब factory manufacturing kidney failure patients. आप शॉक्ड हो जाएँगे जान के कि मैं बात कर रहा हूँ आजकल के हॉस्पिटल्स की। आप किसी भी हॉस्पिटल में जाइए, हॉस्पिटल में किसी भी वार्ड में जो कॉमन सिनेरियो होगा, अधिकतर पेशेंट्स के बेड के ऊपर इस तरह के saline water लटका होगा। पेशेंट चाहे किसी भी बीमारी के लिए जाए, वो सिर दर्द के लिए जाए, माइग्रेन के लिए जाए, स्टमक के लिए जाए, वॉमिटिंग के लिए जाए, डिहाइड्रेशन के लिए जाए, फ्लू के लिए जाए, किसी भी बीमारी के लिए क्यों ना जाए, 80% चांसेस हैं कि डॉक्टर उसे saline water तो प्रिस्क्राइब कर ही देगा। मानो ऐसे कि ये saline water ना हो, ये अमृत हो, कि जैसे आपकी नसों में दौड़ेगा, न जाने कैसे मैजिकली सारी बीमारियाँ अपने आप ही गायब हो जाएँगी। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार पुजारी मंदिर में आप जाते हैं, पुजारी गंगा जल छिड़कता है और एक बूंद अगर हमारे सिर पे पड़ जाए तो हमें एहसास होने लगता है कि शायद हमारे सारे प्रॉब्लम गायब हो जाएँगे और हमारे सारे अरमान पूरे हो जाएँगे। ये जो प्रथा है हॉस्पिटल्स में ये चल रहा है पिछले डेढ़ सौ साल से, इस उम्मीद के साथ कि शायद saline water से इंसानियत को कुछ भला होता होगा। पहली बार 2018 में ट्रायल्स हुए ये जानने के लिए कि जब saline water हमारे बॉडी में दौड़ता है तो उससे क्या फायदा हो सकते हैं, और तब शॉकिंग नतीजे सामने निकले कि सिर्फ आधे लीटर saline water से भी इंसान किडनी पेशेंट जिंदगी भर के लिए बन सकता है। ट्रायल्स के पूरे नतीजे जानने के लिए आप स्क्रीन पे दिए हुए लिंक में जाके खुद ही पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपका काम आसान कर देता हूं, मैं आसान भाषा में समझाता हूं। आखिर इसके अंदर क्या है, अगर आप पढ़ें इसके अंदर सिंपल पानी है और पानी के साथ है NaCl, that is sodium chloride, 0.9 grams, यानी कि कॉमन सॉल्ट, नमक। 0.9 ग्राम नमक कितना होता है ये जानने के लिए आप देखिए, पूरे दुनिया में जितने भी फूड आइटम है उसमें सबसे ज्यादा नमक जिसमें होता है वो है लेस पोटैटो चिप्स। और ऐसा लेस पोटैटो चिप्स का एक पैकेट या फिर दो, तीन, चार पैकेट, पाँच पैकेट या छह पैकेट या सात पैकेट या आठ पैकेट या फिर नौ पैकेट। अगर नौ पैकेट लेस पोटैटो चिप्स आप एक बार में खा जाएँ तो जितना सॉल्ट, जितना नमक आपके पेट में जाएगा, बस उतना ही नमक इस पूरे आधे लीटर के saline water में है। याद रखिए, जब आप खाते हैं तो वो नमक पेट में जाता है और 90% तो एक्सक्रीट ही हो जाता है अक्सर, और 10% ही ब्लड में खुलता है। लेकिन इस केस में तो वो ड्रिप लगा हुआ है, यानी कि सारा का सारा जो नमक है आपके सीधे ब्लड स्ट्रीम में जाएगा। इतनी क्वांटिटी में जब नमक जाता है तो एक बार में क्या होता है, स्वेलिंग, ये बॉडी फूलने लगती है, यानी कि आपके हार्ट पे दबाव पड़ता है, आपका किडनी पे जोर पड़ता है, किडनी के काम करने की जो पॉसिबिलिटी है, उसकी फ्रीक्वेंसी, उसकी जो एबिलिटी है, कैपेसिटी है, वो कम होने लगती है। और साथ ही में इसमें जो क्लोरीन का कंटेंट है वो ह्यूमन ब्लड के कॉन्सेंट्रेशन से लगभग 50% ज्यादा है। इतने कॉन्सेंट्रेशन में अगर लिक्विड सीधे ब्लड वेसल में जाता है तो वो एक अजीब सी हरकत करता है। आपको एक खास न्यूट्रिएंट का पता है जिसे कहते हैं पोटेशियम।
हमारे सेल्स के अंदर जो पोटेशियम है वो 98 परसेंट सेल्स के अंदर होता है और 2 परसेंट पोटेशियम ब्लड में सर्कुलेट करता है। आप सबने अक्सर ये सुना होगा कि पोटेशियम की मात्रा अगर ब्लड में बढ़ जाती है तो किडनी का काम करने की कैपेसिटी कम हो जाती है या किडनी के फेल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दरअसल जब क्लोरीन इतनी मात्रा में ब्लड में सीधे खुलेगा तो क्लोरीन की एक्टिविटी एक है, वो ये कि सेल्स के अंदर जो पोटेशियम उसको धक्का देता है और वो पोटेशियम छलकता है ब्लड में। और जैसे ही ब्लड में कॉन्सेंट्रेशन पोटेशियम की बढ़ती है तो किडनी के फेल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और अगर आपकी किस्मत अच्छी रही तो आप सिर्फ़ किडनी पेशेंट बन के रहेंगे और अगर किस्मत आपकी खराब रही तो साथ में हार्ट अटैक भी आ जाएगा, कार्डियक अरेस्ट भी हो जाएगा और आप भगवान को प्यारे हो जाएँगे। आप सोच रहे होंगे कि अगर ये इतना खतरनाक लिक्विड है तो डॉक्टर प्रिस्क्राइब क्यों करते हैं? दुनिया में this is the most prescribe medicine, saline water. ये बात तो आप डॉक्टर से ही पूछे वो क्यों प्रिस्क्राइब करते हैं, लेकिन मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, एक छोटा सा क्विज हो जाए। आपको क्या लगता है डॉक्टर क्यों प्रिस्क्राइब करते हैं in spite of the fact कि ये बॉडी को डैमेज करता है to the extent that it can cause kidney failure? ये डॉक्टर क्यों प्रिस्क्राइब करते हैं, सवाल आपके लिए। आपके पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, डॉक्टर सोचते होंगे कि पेशेंट तो आ ही गया, चलो कोई ना कोई इलाज तो करना है, आ, कुछ समझ नहीं आ रहा, चलो सलाइन पे चढ़ा देते हैं। बी, अब पेशेंट को चेन से तो बांध नहीं सकते, तो चलो ये ड्रिप से पेशेंट को हम अरेस्ट कर लेते हैं ताकि पेशेंट बिना पैसे दिए भाग ना जाए। सी, प्लेसेबो इफेक्ट, पेशेंट को लगता है कि कुछ चल रहा है, शायद मैं ठीक हो ही जाऊंगा। या डी, कोई और कारण। इनमें से जो भी कारण आपको लगता है वो कारण आप कमेंट में जाके लिखिए, उन सारे कमेंट को मैं इकट्ठा करूंगा और मैं बनाऊंगा अगला वीडियो। एक चैलेंज डॉक्टर्स के लिए, आप में से वो डॉक्टर जो इस वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप उनमें से जो saline water प्रिस्क्राइब करते हैं तो seventh April that is World Health Day में दिल्ली प्रेस क्लब में मैं आपसे मिलूंगा। उस दिन मेरी बुक की लॉन्चिंग है किल्ड बाय ब्लड डोनेशन। मैं आपको इनवाइट करता हूं, मैं आपको चैलेंज करता हूं कि कोई भी डॉक्टर इस saline water का एक भी अगर फायदा बता दे तो मैं आपको एक लाख रुपए दूंगा, और अगर कोई फायदा नहीं है तो प्लीज आप इसको प्रिस्क्राइब करना इमीडिएटली बंद कर दें। एक एडवाइस व्यूअर्स के लिए है, हॉस्पिटल जाना बंद कर दें ताकि ये आप पे चढ़े ही ना, अपना डॉक्टर खुद बने। आजकल बहुत अच्छे सर्टिफिकेशन प्रोग्राम्स हैं, ऑनलाइन प्रोग्राम्स हैं, जिससे आप अपनी नॉलेज को अपग्रेड कर सकते हैं। Three months advance training on medical nutrition, online training है, इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है। आप ज्वाइन कीजिए, नॉलेज बढ़ाइए और आपको पता चलेगा कि 95% बीमारियों का इलाज आपके घर के किचन में ही है। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए हुए लिंक में जाके आप इस ऑनलाइन प्रोग्राम को समझ सकते हैं, जान सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हम मिलेंगे कभी ना कभी दोबारा। All the best, thank you, जय हिंद।